पेंशन धारक को मिला न्याय। माननीय एएफटी के फैसले ने रच दिया इतिहास। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हम हमेशा ही अपने वीडियो के माध्यम से आपको अवगत कराते रहते हैं माननीय सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट या फिर एएफटी के जो भी फैसले आते हैं उनके बारे में। और इन सभी केसेस का फ़ायदा ये होता है कि इन सभी का हवाला देते हुए काफ़ी सारे हमारे भूतपूर्व सैनिक हैं या फिर हमारे सेवारत जवान हैं जो अगर उनको भी, उनके खिलाफ भी कोई नाइंसाफ़ी हुई है तो वो इन केसेस का सहारा लेते हैं और उनको जीत मिलती है। इन केसेस का रेफरेंस लेकर वो हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट या माननीय एएफटी में जाते हैं और ज़रूर उनको न्याय मिलता है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, आप इन केसेस को ध्यान से देखा करें, वीडियो अपने साथी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करें ताकि वो भी अगर उनके साथ इसी टाइप का कोई केस हुआ है तो इनका रेफरेंस लेकर अपना हक मांग सकें। आज ये फैसला हम माननीय एएफटी लखनऊ बेंच द्वारा सुनाया गया है, वो वहाँ से शेयर कर रहे हैं और इसका यहाँ पर देख पा रहे हैं ये ऑनरी नायब सूबेदार अनिल यादव जो एक सर्विसमैन हैं, उन्होंने फाइल किया था और यूनियन ऑफ इंडिया के ministry of defence new Delhi के के वर्सेस ये फैसला था। क्या फैसला था और क्या कहा माननीय एएफटी ने, चलिए एक बार जान लेते हैं। सबसे पहले जो ऑर्डर आया है वो ऑर्डर आप देखिए। आर्म फोर्स ट्रिब्यूनल ने ये फैसला लिया है कि जो एप्लीकेंट है, जिन्होंने एप्लीकेशन डाली है, उनको रिलीफ दिया जाए। सबसे पहला ऑर्डर ये पास किया जाए, ऐसे ऑर्डर पास किए जाएं जिसमें उसकी पेंशन को रिफिक्स किया जाए। पे मैट्रिक्स छियालीस हज़ार दो सौ में जो भी गवर्नमेंट की पॉलिसी थी या फिर रिलेवेंट जो ऑर्डर पास हुए हैं उनका हिसाब से उनकी पेंशन को रिफिक्स किया जाए। सेकेंडली यहाँ पर बताया है कि इस जो एप्लीकेंट है उनका एक इंक्रीमेंट भी पेंडिंग है। आप सभी को पता है नोशनल इंक्रीमेंट जिसको बोलते हैं वो भी उनको दिया जाए और जो पीरियड था उस पीरियड का उनको एरियर भी दिया जाए। थर्डली यहाँ पर उन्होंने बताया है कि इनकी जो पेंशन है ये सभी कैलकुलेशन करने के बाद उनकी पे को रिफिक्स किया जाए सेवन सीपीसी के हिसाब से और उसी हिसाब से नए रिवाइज पीपीओ यानी कि पेंशन पेमेंट ऑर्डर जारी किए जाएं और उसके बाद उनकी पेंशन को फिक्स किया जाए। इनको जितना टाइम यहाँ पर ऑर्डर इश्यू हुआ है उसके हिसाब से एटीन परसेंट की दर से एरियर पेड किया जाए विद रिस्पेक्ट टू तीस जून 2017। इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने कहा जो भी गवर्नमेंट के अदर ऑर्डर हैं, जो ये उक्त व्यक्ति है, एप्लीकेंट है, उनके फेवर में वो यहाँ पर किए जाएं। तो इस कुल मिलाकर सारा फैसला जो है एप्लीकेंट के पक्ष में आया है। अब मैटर क्या था चलिए जान लेते हैं। तो मैटर ये था कि 28 जून उन्नीस सौ इक्यानवे।
को यहाँ पर एप्लीकेंट था वो एनरोल हुआ था और सर्विस से वो 30 जून 2017 को 26 साल से ज़्यादा की सर्विस करके रिटायर हो गया था। जितनी भी कंडीशन थी रूल थर्टीन थ्री जो आर्मी का रूल 1954 है, उन सभी को पूरा करते वो रिटायर हो गए थे। अब इस केस में उन्होंने यहाँ पर तीन एम एस ए पी ली। चार अक्टूबर 2014 से उनको एक एम एस पी थर्ड मिली थी। उनको एम एस पी थ्री की वजह से उनकी जो पे मैट्रिक्स में पेंशन थी वो हुई चौवालीस हज़ार नौ सौ पर मंथ, लेकिन उनकी होनी कितनी चाहिए थी? उनकी होनी चाहिए थी छियालीस हज़ार दो सौ पर मंथ। इसलिए एप्लीकेंट ने देखा कि उनका जूनियर है, उनके जूनियर को उनसे ज़्यादा पेंशन मिल रही है, तो ये उनके साथ अनजस्टिस है। और एप्लीकेंट ने यहाँ पर आ, अपनी जो पेंशन है उसको फिक्स करने के लिए विभाग से संपर्क किया कि उनको यहाँ पर एम एस पी थ्री के हिसाब से ज़्यादा पेंशन दी जानी चाहिए। अब जो रिकॉर्ड है, ई एम ए रिकॉर्ड के द्वारा एप्लीकेंट को हवलदार की रैंक पर प्रमोट किया गया था चार अक्टूबर 2006 को with ante date seniority with respect to one eight two thousand six. उसको एम एस पी थर्ड दी गई थी नायब सूबेदार ग्रेड की, जो कि फोर अक्टूबर 2014 से इफेक्टिव थी। इसके अलावा यहाँ पर एक फैसला आया था आठ आठ दो हज़ार सत्रह को, जितने भी जे सी ओ या जवान हैं जो कि सर्विस में हैं इकतीस दिसंबर 2015 या फिर तीन मई 2017, इकतीस दिसंबर 2015 के बाद और तीन मई 2017 से पहले या फिर अदर डेट, उन सभी को अगर गवर्नमेंट की तरफ से एक्सटेंशन चाहिए, प्रमोशन, इंक्रीमेंट, एमएसपी जो भी उनको ग्रांट हुई है इस पीरियड में, उन सभी को री एक्सरसाइज करने के लिए रिवाइज पे को फिक्स करवाने के लिए एक ऑप्शन फॉर्म सबमिट करना था एज पर सेवन सीपीसी। अब ऑप्शन सर्टिफिकेट जो था रिवीजन ऑफ बेसिक पे, वो रिकॉर्ड ऑफिस को एक जनवरी 2016 से 3 मई 2017 के बीच में सबमिट करना था। अब जो हमारा एप्लीकेंट था उनको इसकी नॉलेज नहीं थी, इसलिए वो ऑप्शन सबमिट नहीं कर पाए। और बाद में जब इनको पता चला कि उनकी जो पे है उनके जूनियर से भी कम है उनकी पेंशन, तो उन्होंने यहाँ पर आगे विभाग से संपर्क किया। उन्होंने कहा कि देखिए मेरी पेंशन को रिफिक्स किया जाए, मेरी असली पेंशन ये बनती है, लेकिन आप मुझे अपने जूनियर से भी कम पेंशन दे रहे हैं। तो विभाग ने ये कहकर उनकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया कि उन्होंने ऑप्शन फॉर्म सबमिट नहीं किया था रिफिक्सेशन के लिए, इसलिए अब वो हकदार नहीं है। बार बार उन्होंने यहाँ पर विभाग को कांटेक्ट किया लेकिन उनको नहीं मिला।
अभी इन आर्मी पर्सन ने जो 30 जून 2017 को रिटायर हुए थे, 26 साल से ज़्यादा की सर्विस करके पे बैंड रुपये छियालीस हज़ार दो सौ पर मंथ, उनकी जो रिवाइज पेंशनिंग बेनिफिट थे अंडर सेवन सी पी सी, उनको जो बेसिक पे फिक्स की गई थी वो चौबीस हज़ार चार सौ पर मंथ थी, होनी चाहिए थी पच्चीस हज़ार सात सौ पर मंथ, जो उनके साथ अनजस्टिस हुआ और उन्होंने यहाँ पर आगे एएफटी का सहारा लिया। अलग अलग यहाँ पर इन्होंने केस को दिखाया कि इनको भी नहीं पता था, इन्होंने भी कोर्ट का सहारा लिया और उनके पक्ष में भी फैसला आया कि उन्होंने माननीय जजों ने इनको यहाँ पर दोबारा से पे फिक्सेशन के आदेश दिए हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हवलदार जोग ध्यान शर्मा वर्सेज यूओआई के केस में इन्होंने रेफरेंस दिया। सेकेंडली इन्होंने रेफरेंस दिया Anil Kumar Singh versus Union of India and OR का। थर्डली उन्होंने एक्स हवलदार अजीत कुमार का एग्जाम्पल दिया। तो आगे इन्होंने हवलदार शिव शरण का और एक्स ऑनरेबल सूबेदार राधे कृष्ण का भी इन्होंने यहाँ पर केस का रेफरेंस लिया और अपनी जो आ, फाइल है, अपना जो केस है वो फाइल किया और पूरा केस को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर एएफटी ने देखा कि सारे के सारे जो हमारा एप्लीकेंट है उन्होंने अपनी सर्विस फुलफिल की है, उन्होंने तीन एमएसपी ली है। एसीपी एमएसपी की स्कीम के तहत इनकी पेंशन को रिवाइज़ किया जाए। उनको जो अगर वो ऑप्शन सबमिट करने में असफल थे फिर भी इनको यहाँ पर इनकी पेंशन को रिवाइज़ किया जाए, फिर से इनकी पे को फिक्स किया जाए। थर्ड एमएसपी मिलने के बाद कितनी पे बनती है वो पे इनको ग्रांट की जाए, एक एक्स्ट्रा नोशनल रिक्वायरमेंट इनको दिया जाए और इसके बाद इनकी सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग जितनी पे बनती है और उसका 50 परसेंट या जितना एलिजिबल है वो पेंशन के रूप में इनको प्रोवाइड किया जाए। साथ साथ जो एरियर बनता है वो 12 परसेंट की दर से इनको एरियर प्रोवाइड किया जाए। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण बात यहाँ पर जजमेंट में कही गई है कि ये चार मंथ के टाइम पीरियड के अंदर अंदर देना होगा, अदरवाइज आठ परसेंट पर एनम के हिसाब से जुर्माना लगेगा। तो बेहद ही सराहनीय फैसला है माननीय एएफटी लखनऊ का। हम सलाम करते हैं ऐसे जज महोदय का जिन्होंने हमारे सेना के जवान का मान रखा और उनका फैसला उनके हक में सुनाया। ऐसा अगर आपका भी कोई केस है, आपकी भी कोई समस्या है तो आप इनका रेफरेंस ले सकते हैं। अगर आपको कॉपी चाहिए जजमेंट की तो हमें वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम आपको पीडीएफ सेंड कर देंगे। वीडियो अपने साथी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।